दोस्तों, सभी के साथ ये समस्या आती है कि जब ये टमाटर लगाते हैं या कोई फसल लगाते हैं तो उसमें ब्लाइट यानी झुलसा या कालापन उसमें लगता ही लगता है, कालापन रोग, काला रोग जो है लगता ही लगता है। तो उसके आप रोकथाम किस तरीके से कर सकते हो, तो इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल में बताने वाला हूँ। हालांकि वीडियो बहुत लंबा होने वाला है, पहले मैं वीडियो बना चुका था पर मुझे वो डिटेल उसमें कम लगी, तो मैं दोबारा से जो है छोटे पार्ट्स में वीडियो को डिवाइड करने वाला हूँ, जिसमें आपको फिर ज़्यादा से ज़्यादा डिवाइड, ज़्यादा से ज़्यादा जो है डिटेल मिल सके, ज़्यादा से ज़्यादा आपको नॉलेज मिल सके कि आप किस तरीके से अपनी फसल को ज़ीरो परसेंट तक आप उसको बचा सकते हैं, पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट उसको बचा सकते हैं और ब्लाइट को ज़ीरो परसेंट तक रोक सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो आप जैसे ही कोई भी फसल लगाते हो, आपको पता ही है कि ब्लाइट लगती है खेत में, तो आपको पता नहीं लगता। जैसे ही आपके खेत में ब्लाइट घुस जाती है तो लगभग ये रहता है कि आपको जो ब्लाइट के लक्षण शो होते हैं वो लगभग चार से पाँच दिनों के बाद लक्षण शो होने स्टार्ट होते हैं कि इसमें ब्लाइट लग चुकी है, और तब तक जो है वो पसर चुकी होती है आपके पौधों में। उसके बाद आप खेत में ये नहीं कि जैसे आपको दिखता है लक्षण तो आप खेत में चले जाते हो कि उसका निवारण कर लेते हो। तो उसके बाद ऐसा करते हो आपकी उसको देखते हो लगभग तीन से चार दिनों के बाद, तब तक लगभग सात से आठ दिन गुजर जाते हैं, तो उस दौरान आपको इतना ज़्यादा पता नहीं लगता कि ब्लाइट लगी हुई है। तो उसके बाद आपको जब बाज़ार जाते हो, उसकी दवाई लेते हो, कुछ भी आपको मिलता है तो उसकी स्प्रे आप करते हो दो से तीन दिनों, लगभग बारह से चौदह दिन आपके बीत जाते हैं, तब तक आपकी ब्लाइट बहुत ज़्यादा तादाद में घुस चुकी होती है आपकी पौधों में और आपकी फसल को जो है वो पच्चीस प्रतिशत तक जो है नुकसान पहुंचा चुकी होती है। और कुछ लोग जो है उसको बहुत ज़्यादा डिले में देखते हैं, पंद्रह दिनों के बाद अगर आप देखोगे तो आपकी फसल जो है फिफ्टी परसेंट से ऊपर तबाह हो चुकी होती है। तो इस चीज़ को रोकने के लिए आप स्टार्टिंग में ही किस तरीके से रोक सकते हो, आपका ज़ीरो परसेंट नुकसान होगा। तो इसके ऊपर मैं पूरी डिटेल में बताऊंगा कि आप हंड्रेड परसेंट तरीके से अपनी फसल को किस तरीके से जो है अच्छे तरीके से जो तैयार कर सकते हो।
चलिए तो दोस्तों फिर शुरू करते हैं। मैं आपको स्टार्टिंग से बताने वाला हूँ, बिल्कुल शुरुआत से आपको बताने वाला हूँ इस पार्ट में कि किस तरीके से आप जो है शुरुआत से ही अपनी फसल को ब्लाइट से बचा सकते हो या झुलसा से आप बचा सकते हो। तो सबसे पहले तो जैसे ही आप बीज जर्मिनेट करते हो, अपनी nursery तैयार करते हो, तो उस nursery में जो है आपको जो है मिट्टी में ही जो है mancozeb पचहत्तर परसेंट WP उस सॉल्ट को मिलाना रहता है हल्की मात्रा में। जितनी आप nursery देते हो उसके अकॉर्डिंग अगर आप दस ग्राम की nursery देते हो तो लगभग जो है बीस ग्राम के आसपास आपको जो है mancozeb पचहत्तर प्रतिशत WP salt आपको बाज़ार में बहुत सारी कंपनीज़ के अलग अलग मिल जाएंगे, तो वो आप कोई भी ले सकते हो, उसको मिलाना रहता है। उसे आप स्टार्टिंग में ही जो आपकी ज़मीन में आपको पता है कि nursery में आप जो है गोबर डालते हो, कोई भी खाद डालते हो या आप उसमें पानी देते हो भारी मात्रा में, तो उससे ये होता है कि उसमें आपके बीज में ही fungus लग जाता है। जैसे आपकी nursery तैयार करती है तो उसमें fungus लग जाता है। तो उसके बाद इस चीज़ को आप बचा लेते हो। तो उसके बाद अगर आपकी जैसे ही आपकी nursery तैयार हो जाती है, लगाने योग्य हो जाती है बीस से पच्चीस दिनों में, एक महीने में, तो उसको आप एक जगह से दूसरी जगह अपने खेत में प्लांटेशन करते हो। तो उस दौरान आप ये करें कि carbendazim पचास परसेंट WP आपको एक सॉल्ट और मिलता है, सिस्टमिक तरीके से एक सॉल्ट है जो कि बहुत ही अच्छा रहता है आपकी nursery को। जब आप प्लांटेशन करते हैं ज़मीन में दूसरी जगह पे, तो उस वहाँ उस पर ऐसा करें कि जैसे आप nursery से पौधा निकालते हैं, उसकी गुच्छियाँ बांधते हैं बांधते हैं, या आप उसके जिस तरीके से भी आप लेते हैं अपना पौधा हाथ में पकड़ने के लिए, तो जितने भी पौधे लेते हैं उनको आप जो है उस पानी में जो है लगभग तीस से पैंतीस सेकंड या एक मिनट के लिए उसको डुबा लें, उसमें उसकी जड़ को अच्छे तरीके से उसका ट्रीट कर लें, उसको धो लें अच्छे तरीके से। इस तरीके से धो लें कि मिट्टी उसे निकल जाए।
इस तरीके से जो है आप अपने पौधे में फसल लगने से बचा सकते हैं। क्योंकि ऐसा होता है दोस्तों कि जैसे आप एक जगह से पौधे को निकालते हैं तो दूसरी जगह उसको प्लांटेशन करते हो तो उसकी जड़ें जैसे आप मिट्टी में डालते हो उसकी जड़ें जो है क्षतिग्रस्त हो जाती हैं। जड़ें उसकी बहुत ही नरम होती हैं, बहुत नाजुक होती हैं। जैसे आप उसको एक जगह से दूसरी जगह लगाओगे तो उसकी जड़ें टूटती हैं। जैसे ही उसमें कहीं भी फ्रैक्चर आता है, टूटती है, तो वहाँ से जो है fungus एकदम से एंटर कर जाता है। fungus आपका एक तरह का बैक्टीरिया है, एक तरह का फफूंद है, जो कि हवा में, हवा से भी ट्रांसफ़र करता है, मॉइस्चर में ट्रांसफ़र करता है, पानी के ज़रिए आपके एक जगह से दूसरी जगह फैलता जाता है। और एक बार लग जाता है तो उसका आपको treatment अगर टाइमली आप कर लेते हो तभी आप अपनी फसल को बचा पाते हो, अदरवाइज़ आपकी फसल पूरी तरह से तबाह हो जाती है। और ये तो बात रही कि आपने प्लांटेशन कर दी, प्लांटेशन आपका काम हो गया लगभग, तो उसके प्लांटेशन के लगभग आपको जो है सात से आठ दिनों तक उसमें कोई भी स्प्रे नहीं करनी है। हालांकि अगर आपके कीट लगते हैं काटने वाले तो उसके लिए आप बिल्कुल लाइट स्प्रे कर सकते हैं अपनी फसल के ऊपर, टमाटर के ऊपर। हालांकि ये रहता है कि पाँच से छः दिनों तक तो उसके ऊपर बिल्कुल भी स्प्रे ना करें, क्योंकि वो एक जगह से आपने दूसरी जगह उसको उखाड़ के लगाया होता है तो वो बहुत ही उस टाइम उसकी क्रिटिकल कंडीशन होती है। उस, उसको जो है जो भी आप स्प्रे करते हो उसको एकदम से वो जहर की तरह लगती है और आपका पौधा जो है सूखने का उसका ज़्यादातर खतरा बढ़ जाता है। हालांकि ब्लाइट नहीं, और भी बहुत चीज़ों से उसका सूखने का खतरा बढ़ जाता है। तो जैसे ही आपका लगभग एक हफ्ता हो जाता है, एक वीक हो जाता है, उसके बाद आप उसके बाद उसके ऊपर जो है mancozeb 75% WP की उसके ऊपर स्प्रे करेंगे mancozeb की, जो कि एक तरह का contact fungicide है, जो कि कॉन्टैक्ट में आते ही fungus को ख़त्म कर देता है। तो mancozeb एक मैन जो रहता है, आपको दो सॉल्ट लेने हैं, mancozeb और carbendazim. ये आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट आएंगे अलग अलग, और ये बहुत ही सस्ते मिल जाते हैं, ज़्यादा कॉस्टली आपको बाज़ार में नहीं मिलेंगे एज सिस्टमिक के मुकाबले। तो उसके बाद आपको जो है एक वीक के बाद आप उसकी स्प्रे करेंगे। और बहुत सारे लोग ये करते हैं कि एक सोलह लीटर का पंप मैं एग्जांपल के तौर पर बताता हूँ, तो उसमें सोलह लीटर में जो है बहुत ज़्यादा तादाद ज़्यादा में डाल देते हैं उसको ग्राम की मात्रा जो है। mancozeb को आपको लगभग तीस ग्राम से ऊपर नहीं डालना है उस दौरान। और एक बीघा आपका रहता है ज़मीन, तो उसमें आपका जो है पौना ही पंप लगेगा, लगभग दस लीटर पानी से ऊपर आप उसमें स्प्रे नहीं करेंगे। बहुत सारे दोस्त ये करते हैं कि उसमें भारी मात्रा में उसकी स्प्रे कर देते हैं, तो उससे भी उसमें जो है उसका उल्टा रिएक्शन हो जाता है, वो सूख जाता है आपका पौधा बहुत ज़्यादा। हालांकि ब्लाइट से तो आप उसको बचा लेते हो पर उसको सूखने से नहीं बचा पाते। तो ये रहता है कि मैं आपको आम भाषा में बताऊं कि अगर आपकी लगभग ढाई हज़ार के आसपास पौधा आपने लगाया है टमाटर का, तो उसके ऊपर आप दस लीटर पानी ही यूज़ करेंगे, लगभग तीस ग्राम उसमें डाल के दस लीटर पानी उसका यूज़ करेंगे, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे। हालांकि आपकी मात्रा वो घट जाएगी, एक सोलह लीटर के पंप में आप जैसे ही जो है तीस ग्राम डालेंगे तो दस लीटर में आपका जो है बीस ग्राम के आसपास ही सॉल्ट डलेगा mancozeb का। तो उसकी आप स्प्रे कर लेंगे एक हफ्ते के बाद। और उसके बाद दूसरी स्प्रे आप लगभग दोबारा से उसके ऊपर जो है आठ दिनों के या एक हफ्ते के बाद उसके ऊपर दोबारा से mancozeb की ही स्प्रे करेंगे। तो इस तरीके से आप जो है इसको जो है बीस से पच्चीस दिनों तक उसको बचा लेते हो। तो इसके साथ दोस्तों इस पार्ट के लिए अगर कोई आपका सवाल सुझाव रहता है तो मैं आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगला पार्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि आगे की आप treatment किस तरीके से कर सकते हो और अपने पौधों को किस तरीके से बचा सकते हो। तो अपना अमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।